Hello guys, welcome back Drx Rabbani YouTube channel. Guys आज जो मैं बात करूंगा hammer of thor के बारे में बात करूंगा। hammer of thor पे आपने बहुत सारी video देखी होंगी, पर ऐसी video आज तक नहीं देखी होगी। इसमें बहुत डीपली बताऊंगा hammer of thor के बारे में। इसमें बहुत सारे मिथ हैं। इसमें क्या है कि लोग बोलते हैं ये साइज़ को बढ़ा देता है, स्टेमिना को बढ़ा देता है, टाइमिंग को बढ़ा देता है, बैट पर परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है। तो मैं इस video में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा इसके अंदर क्या क्या कंपोजिशन पड़ा होता है और वो एक एक कंपोजिशन तो है, जैसे इसके अंदर कस्तूरी पड़ा होता है, अकरकरा पड़ा होता है, तो ये कैसे काम करेगा, मतलब कि आपके बॉडी पे किस पार्ट पे जाके काम करेगा ताकि आपके इरेक्टाइल डिसफंक्शन को ठीक करेगा और बैट पे परफॉर्मेंस को बढ़ाएगा। बाकी और किस किस चीज़ में यूज़ होगा सारा आप समझ जाएंगे अगर video को लास्ट तक देखेंगे तो। चलिए गाइस बिना देरी के शुरू करते हैं video. गाइस आज हम बात कर रहे हैं hammer of thor के कंपोजिशन जो होता है, जिस चीज़ से मिलकर बना होता है, उनके एक एक चीज़ के बारे में। सबसे पहले जानते हैं इसके अंदर कंपोजिशन क्या क्या होता है। इसके अंदर गोक्षुरा होता है, अकरकरा होता है, अश्वगंधा होता है, कपिकाचू होता है, शतावरी होता है, विदारी कंद होता है, शिलाजीत होता है और सफ़ेद मूसली होता है। अब इनके बारे में अलग अलग बात करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि इसमें जैसे गोक्षुरा किस काम में आता है। जैसे अब गोक्षुरा की अगर हम बात करें, गोक्षुरा जो होता है जैसे फिजिकल नीड्स को बढ़ा देता है, जैसे कि किसी को अपने पार्टनर के पास जाने की इच्छा नहीं होती है तो उसको इंक्रीज़ कर देता है। इरेक्शन को बढ़ा देता है, अगर इरेक्शन की कमी होती है, तनाव की कमी होती है तो उसको इंक्रीज़ कर देता है। सीमन का प्रोडक्शन कम होता है, सीमन कम बनता है बॉडी के अंदर तो सीमन को बढ़ा देता है। अगर आप अगर अकरकरा की बात करें, अकरकरा क्या करता है, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करता है, यानी ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो होता है, जो ऑक्सीजन जो सांस हम लेते हैं उसमें ऑक्सीजन जाती है और वो हर टिश्यू तक, हर सेल तक जाती है। जब वो ऑक्सीजन प्रॉपर मात्रा में वहाँ तक जाती है तो वहाँ वो हेल्थ सेल्स जो हेल्दी रहती है वहाँ पर थकावट भी कम रहती है। तो ये अकरकरा का यही काम है, जो ऑक्सीजन होता है पूरी बॉडी में अच्छे से सर्कुलेट करवाना, पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करवाना। आगे ये लिबिडो टाइम को भी बढ़ा देता है, यानी लिबिडो क्या होता है, सेक्स डिज़ायर जो होती है उसको भी इंक्रीज़ कर देता है अगर डिज़ायर कम होती है तो। अश्वगंधा, अश्वगंधा पे मैंने बहुत अच्छे से video बना के अपलोड की है, या आप देख सकते हैं ये मैंने स्क्रीन पे लगाया है। अश्वगंधा के बारे में पूरा डिटेल में बताया है मैंने, इसको कैसे यूज़ करना होता है, क्या डोज है, क्या सही में साइड इफेक्ट आते हैं इसके और क्या एक्चुअल uses है, सब कुछ बताया है। आप इस video को देख सकते हैं अगर अश्वगंधा के बारे में जानना चाहते हैं तो। अब नेक्स्ट होता है कपिकाचू। अब कपिकाचू क्या होता है, लिबिडो टाइम को बढ़ा, लिबिडो जैसे मैंने ऊपर भी बताया कि डिज़ायर जो होती है उसको इंक्रीज़ कर देता है। डिप्रेशन की कंडीशन होती है तो उसको भी ठीक करता है, चिंता वगैरह बहुत ज़्यादा होती है तो नर्वस सिस्टम को काम डाउन कर देता है, रिलैक्स करता है, यानी ब्रेन को शांत करता है। सीमन के सिंथेसिस को बढ़ा देता है, यानी जो पानी होता है उसका प्रोडक्शन को बढ़ा देगा, उसको ज़्यादा बनाएगा बॉडी के अंदर। अब नेक्स्ट आता है शतावरी। शतावरी के बारे में तो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा। शतावरी भी लिबिडो टाइम को बढ़ाएगा, यानी सेक्सुअल डिज़ायर को बढ़ा देगा, डिप्रेशन यानी चिंता वगैरह को उसको भी ठीक करेगा। लेकिन इसका एक काम और है जो इम्यूनिटी को बढ़ा देता है। इम्यूनिटी एक ऐसी चीज़ होती है बॉडी के अंदर जो हर बीमारी से लड़ने की क्षमता रखती है और व्यक्ति को बीमार नहीं होने देती है, यानी शरीर में बीमारियों को नहीं घुसने देती है, तो ये इम्यूनिटी को भी बढ़ा देता है।
अब नेक्स्ट होता है विदारी कंड। विदारी कंड के अगर बहुत सारे यूज़ है, इसमें मैं लिमिटेड बता रहा हूँ, जैसे डिज़ायर को बढ़ा देगा, आपके हार्ट फंक्शन को भी ठीक करेगा। अगर मान लो कार्डियक अरेस्ट की या कार्डियक डिजीज़ की कोई भी प्रॉब्लम होने वाली होती है तो उसको भी ठीक करता है, यानी हार्ट पे बहुत अच्छा वर्क करता है कि विदारी कंड जो होता है। और ये करता है बॉडी में अगर एक्स्ट्रा वाटर हो जाता है, बॉडी में स्वेलिंग वगैरह आ जाती है, कहीं पर वाटर जमा होने लगता है, एक्यूमुलेट होने लगता है, तो उसको भी निकाल देता है। अगर बिदारी कंड लेंगे आप तो उसमें क्या होगा, बार बार आपको पेशाब करने की ज़रूरत पड़ेगी, जिससे क्या होगा आपकी बॉडी में एक्सेस वाटर जो होगा वो सारा निकल जाएगा। सीमन के सिंथेसिस को भी बढ़ा देगा, नहीं प्रोडक्शन ऑफ सीमन भी बढ़ जाएगा और कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करेगा। अगर कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़्यादा हुआ है बिदारी कंड लेंगे तो उससे क्या होगा, कोलेस्ट्रॉल लेवल धीरे धीरे कम होता जाएगा। तो बिदारी कंड जो इसमें पड़ा है इसका बहुत अच्छा यूज़ है। आप अलग से ही बिदारी कंड खरीद के खा सकते हैं, जैसे किसी को हार्ट की प्रॉब्लम है या फिर कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है तो। और नेक्स्ट होता है शिलाजीत। शिलाजीत पे मैंने अलग वीडियो बना के अपलोड कर दिया, पूरा बताया शिलाजीत के यूजेस के बारे में, क्या एक्चुअल में उसके यूजेस हैं, उससे क्या क्या फ़ायदे हैं, सारे बेनिफिट मैंने बताए, इसलिए उसकी सेपरेट वीडियो बनाई है। इसके बहुत सारी वीडियो भी यूट्यूब पे भी आपको मिल जाएंगी, आप हमारी वीडियो को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है सफ़ेद मूसली। सफ़ेद मूसली का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। मैं अगली वीडियो में सफ़ेद मूसली के बारे में अच्छे से डिटेल में बताऊंगा, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करिएगा कि जैसे ही हम सफ़ेद मूसली के बारे में वीडियो बना के अपलोड करेंगे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो ये गाइस मैंने बताया hammer of thor के अंदर क्या कंपोजिशन होते हैं और वो कैसे काम करता है, मैंने सबके बारे में अलग अलग बताया। तो अब आपको hammer of thor के कंपोजिशन के यूजेस के पूरा पता चल गया होगा, उसकी वजह से आप ये भी जान गए होंगे कि hammer of thor कैसे काम करेगा, यानी किस किस चीज़ में उसका फ़ायदा होता है। तो होप सो गाइस आपको ये पूरा समझ में आ गया, समझ में आ गया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि हम ऐसी नॉलेज वीडियो समय पे अपलोड करते रहते हैं और हम कोशिश करते हैं रोज़ाना आपको एक वीडियो प्रोवाइड करें जिसमें आपकी नॉलेज में इजाफा होता रहे। अगर कोई hammer of thor ले रहा है तो उसको पहले इस वीडियो को शेयर करें, वो इसको देखेगा तो उसको खुद ही समझ में आ जाएगा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो चलिए गाइस ऐसे नॉलेज वीडियो के साथ मिलेंगे हम अगली वीडियो में।